हरे कृष्णा आईए पाठ को आगे बढ़ाते हैं सबसे पहले हम श्री कृष्ण की और गुरु महराज की वनबना करते हैं ओम ज्यानति मिरांधस्या ज्यानान ज्यान शलाकया चक्षोरोन मिलितव्येना तस्मै श्री गुरुवेन महा हे कृष्ण करुणा सिंधु दिन बंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते श्री कृष्ण चैतन्या प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधार श्री वसाधिगोर भक्त वरिंदा तो पाट कहां तक हो गया हमने अध्याए टू शुरू कर लिया है चप्तर सेकंड स्टार्ट हो चुगा है इस अध्याए में अर्जुन क्या कह रहوج höं है भगवान को वही बात बोल रहे है कि हे प्रभू मैं युद्धन कर सकता इन लोगों को मात में से क्या लाब होगा और वह बैठ जाते हैं तो भगवान कहते है उसके बात कि हे प्रिठापुत्र तुम इस न पूषब को होगी तो इस तरह से वारतलाब हो रही थी और श्रीकृष्ण कहा रहे हैं कि अपनी हरीते कि इस धुबलता को जाग दो और युद्ध के लिए खड़े को जाओ हरे कृष्णा तो अब आगे करते हैं अर्जुन वाच कथम भीशम हम संखे द्रोणम च मधुसूदन इशो भी प्रतियो च्यामी पोजार हावरिसूदन अरे कृष्णा अर्जुन ने कहा हे शत्रुहंता हे मधुसूदन मैं युद्ध हुमी में किस तरह भीश्म तथा द्रोण जैसे पूजनिय व्यक्तियों पर उलट कर बांड चलाओंगा अरे कृष्णा अर्जुन क्या कह रहे हैं पहले भी ये बात हो चुकी है कि जो भीश्म पिता महां है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं अर्जुन कह रहे हैं कि मैं किस तरह से जो मैंने नौलिज ली हुई है उसको मैं कैसे काटूं उस पर मैं बांड कैसे चलाओंगा अठाथ जो मैंने नौलिज पहले से ली हुई है कोंची नौलिज एक बम का गोला था कहीं पे और वो फूट गया तब प्रित्री वनी थी मैं कैसे उस चीज को जुटला दूँ कैसे उस चीज को मानने से इंकार कर दूँ कैसे उस अज्यानता पर मैं बांड चलाओं ये चीज हमारे लिए है और जुन भी इसी तरह की बात क चलाओं ये और जो वीश्म पितामा है कैसे मैं अपने रिश्तोंदारों पर अपने सगे समंधियों पर बांड चलाओं ठीक है और हमारे लिए क्या है कैसे मैं अपने पितामा को छोड़ दूँ, किस तरहária से मैं अपने घरवालों को छोड़ दूकृ कैसे मैं भक्ति कि हे शत्रु हंता की शत्रु के विग्न करता शत्रु को मार डालने वाले हे कृष्ण हे मधुसूदन जो अज्यानता को समात करते हैं हे कृष्ण इस तरह से अर्धुन संभोधित कर रहे हैं कि मैं युद भूमी में कैसे पलट कर उन पर बांड चलाऊंगा कैसे मैं अपनी material knowledge के अगेंश्ट लडूँगा कि जो मैंने भूतिक्त जीवन से जो knowledge ली हुई है जो व्यर्थ है लगबग व्यर्थ है कि कोई बम का गोला तो था ही नहीं कि जो फूट के प्रिथ्वी बनी है ऐसा कुछ नहीं हो था शास्त्रों में तो पताया गया है कि भगवान ने ये सब में दिया हुआ है तो उस knowledge को हम पकड़ कर बैठे रहते हैं उसको हम जुटलाने के लिए तैयार ही नहीं है उसके ऊपर जाकर spiritual knowledge लेने के लिए हम तैयार ही नहीं है उसी तरह अर्जुन कह रहे है कि मैं अपने गुरूर दोनाचारे के अगेंस्ट कैसे लड़ूं अब आग अर्जुन ऐसे महापुरुशों को जो मेरे गुरू है उन्हें मारकर जीने की अपेक्षा इस संसार में भीक मांग कर खाना अच्छा है अर्जुन ऐसा कह रही है भले ही वे संसारिक लाव के चुकों किन्तु है तो गुरू जन ही यदि उनका वद्ध होता है तो हमारे प्रट से सनी होगी हरे कृष्णा अर्जुन इतने बयावश हो गए हैं इतना रोने लगे हैं वो अंदर से भी और बाहर से भी उनके आसों निकल रही है अर्जुन की थीति अत्यांत दाइनिया हो गई है हम तो हसी खुशी ये पाठ कर रही है अर्जुन के बारे में बता रही है कि ऐसे बार तलाब हुई थी पर अगर वास्तम में वो दिश्या देखा जाए तो इतना मार्मिक दिश्या है अर्जुन के सामने इतनी बड़ी प्रॉब्लम इकठी खड़ी हो गई है कि वो करें तो क्या करें अगर सामने अपने ही सोजन खड़े हो और उनके अगेंस् हैं और उसे सुख भोगते हैं तो वो सारा सुख जो अधन दोलत होगी राज्या होगा वो इनके खूंद से सनी हुई होगी और दूसरा कि जो मेरे गुरू है उन्हें मारकर जीने के पेक्षा भीक मांग कर खाना अच्छा है कि हम यह युद्ध तो इसलिए लिए लड़ र है् तो गुरू का मतलब होता क्या है गु का मतलब नरक और रू का मतलब नरक से νिकालने वाला इठाव गुरु कौन हुआ जो नार्किय जीवन से हमें बाहर निकाले उसको गुरु को बोलते हैं और नार्किय spiritual master होगा वो ही अध्यात्मी गुरु है जो वो ही हमें बाहर निकाल सकते हैं नार के जीवन से तो गुरु शब्द का जो अर्थ है गुरु शब्द सिर्फ और सिर्फ अध्यात्मी गुरु के लिए ही यूज कर सकते हैं लेकिन आज कल क्या चल रहा है हम college teachers को भी गुरु बोल हैं और तरह तरह के गुरु फ्रेशन गुरु मार्केटिं गुरु लव गुरु पता निकौन-कौन से हमने गुरु बना दिए हैं पर गुरु शब्द सिर्फ और सिर्फ अध्यात्मी गुरु के लिए प्रयोग होगा जो हमें इस नार के जीवन से बाहर निकाले और सब्सक्राइब कर दोटे हैं इस तरह से हमें पर वह गुरु नहीं है वह हमें अपनी इस नार के जीवन से बाहर नहीं निकाल सकते वह हमें अध्यात्मी गुरु ही निकालेंगे तो गुरु शब्सक्राइब तो इस तरह से गुरु शब्द का ये अर्थ निकलता है तो अरजुन कहरे हैं कि जो मेरे गुरू है उन्हें मारकर जीने की अपेक्षा मैं भीक मांगकर खा लो अब यहाँ पर बात आती है कि आज कल तरह तरह के गुरू होते है जो हमारे संपरदायके बड़े बड़े भकत आ हैं जो गुरू महराज हैं वो ऐसा बताते हैं कि जैसे बोगस गुर होते हैं कोई चमतकार कर देते हैं, मिराकल कर देते हैं, उन्होंने को इसी को ठीक कर दिया, किसी को कोई रोग है, वो ठीक हो गया, किसी की नोक्री लगवा दी, ठीक है, किसी तरह का कोई कश्ट दूर कर दिया, कोई मिराकल सा लगता यही हमारे गुरु हैं हम इनके प्रति समर्पित हैं अब इनसे उपर कोई नहीं यही गुरु है तो हम उन्हें गुरु माल लेते हैं पर क्या वो हमारा अकर्षन भगवान के प्रति बढ़ा रही है हमें यह चीज़ देखनी चाहिए अच्छी बात है कि गुरु को मारना नही चाहिए लेकिन अगर अगर धरम का मारक त्याग दे तब उस गुरु को छोड़ना ही अच्छा होता है ऐसा शास्त्र प्रमानित है तो ऐसा नहीं कि हमें घर्ण पर चलने लगी जो गुरु धर्म का मारक छोड़कर अधर्म पर चलता है उसे नार्किये जीवन जीना पड़ अधरम का रास्ता अपना लिया है, उन्झे भी नर्क मे वास करना पड़ता है, इसलिए ऐसे गुरू को त्याग दो, जिनोंने धरम का मार छोड़ दिया है, प्रमानिक गुरू को कभी मत त्यागो, क्योंकि प्रमानिक गुरू का मतलव यही है कि वो भगवान के दौारा अब एक उधान ले लेते हैं हमारे गुरु महाराज श्री गोपाल कृष्ण गोष्वामी महाराज अभी उन्हें कुछ दिन पहले शरीर छोड़ा है अपना श्री त्याग दिया है उनकी कुंडली किसी भक्त ने किसी आश्टो लोजर को दिखाई कि बताईए इनकी कुंडली पिछे देवी देवता चलते हैं तरस्ते हैं कि यह हमें अपनी शर्ण दे दें इतने जादा यह भगवान से अट्यास आट Cheer상 है उन्हें कहते हैं गुरू यह टिया अध्यात्मिक वर और नहीं कि कुछ-कुछ होरा है ध्रम चोर दिया अधरम पर चलने लग गए शिरफ ऐसे कर दिया कि तुम ठीक हो जाओगे तुम्हारी नोपरी लग जाएगी तुम्हारे रोग ठीक हो जाएंगे जराजम विराकल कर दिया गुरू बन गए नहीं ऐसे गुरूं को त्याग देना अच्छा होता है तो यहां पर अर्जुन वही बात कर रह हैं अब वह अधर्म की तरफ से लड़ रही हैं तब ऐसे गुरू को त्याग देना ही उत्तम होता है ऐसा श्रीकृष्ण कहते हैं तो अब श्रीकृष्ण अर्जुन को प्रोच्षायत करेंगे कि तुम्हें इन्हें मारना चाहिए क्योंकि यह अधर्मी हो गए हैं तो आग कि एक विकृष्ण हम यही नहीं जानते कि हमारे दिये क्या श्रेष्ट है उन को जीतना या उनके द्वारा जीते जाना यदि हम धृत्राश्ट के पूत्रों का वद्ध कर देती हैं तो हमें जीवित रहने की आवशक्ता नहीं हैं फिर भीवे युद्ध भूमी में हमारे समक्ष खड़े हैं हरे कृष्णा तो अर्जुन क्या कह रहे हैं यहाँ पर अब उन्होंने धृत रहने के पूत्रों की भी बात कर दी अपने भाईयों की भी बात कर दी अपने चचेरे हो गेंगे किसके साथ तो हमें क्या जीने क्या हो शक्ता है फिर वे युद्ध भूमी में हमारे सामने भी घड़े हैं हमारे सामने भी खड़े हैं और उनको मार के तो हमें मिलेगा भी क्या तो अर्जुन इस तरह से कन्फ्यूज हो चुके हैं और बड़ा रूद्न कर रहे ह इतनी मारनिक उनकी स्थिती बन गई है कि वो करें तो क्या करें अगर हम उनको मार दें जाने कि श्रेश्ट है क्या उनको जीतना या उनके द्वारा जीते जाना मतलब अगर हम उनको मार दें तो हमें ये राज्या मिल जाएगा अगर राज्या मिल गया तो हम उसको भोगेंग कि हमने भाईयों का वद्द किया तो अर्जुन कर्फ्यूज हो गए कि इन दोनों में श्रेष्ट है क्या तो ऐसा सवाल वो श्री कृष्ण के सामने कर रहे हैं तो आज के लिए हम इतना ही करते हैं सभी साथ में बोलेंगे जैश्री कृष्ण अर्जुश्चे तरन्य प्रभुणित्यनन श्रीए द्वैता दाध श्री वशार दृ गाव्रु भक्त वरिंदा अरे कृष्ण हे ओढ़ेू।